Renaissance से आधुनिक विश्व का इतिहास प्रारंभ होता है। अब सरल भाषा में Renaissance की परिभाषा क्या हो सकती है? Renaissance एक फ्रांसीसी शब्द है जिसका अर्थ है न्यू बर्थ, नवीन जीवन या रीबर्थ यानी पुनर्जन्म। इसलिए इसकी परिभाषा हो सकती है, Renaissance एक फ्रांसीसी शब्द है जिसका अर्थ है नवीन जीवन या पुनर्जन्म। Renaissance चौदहवीं शताब्दी में इटली में प्रारंभ हुआ और सोलहवीं शताब्दी तक इसने पूरे यूरोप को प्रभावित किया। Renaissance के माध्यम से साहित्य, कला, विज्ञान और भौगोलिक खोजों के क्षेत्र में विकास हुआ। Renaissance शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम एक इटालियन स्कॉलर ने किया जिसका नाम है जियोर्जियो वेसारी। Renaissance शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग जियोर्जियो वेसारी ने किया, इटालियन स्कॉलर था, लेकिन इसने इस शब्द का प्रयोग एक सीमित दायरे में किया। वेसारी का अर्थ था स्थापत्य कला और चित्रकला के क्षेत्र में विकास। लेकिन 18वीं शताब्दी में दिदरो नामक एक फ्रांसीसी दार्शनिक ने इस Renaissance शब्द को एक व्यापक अर्थ दिया। दिदरो के अनुसार Renaissance का अर्थ है साहित्य, कला, विज्ञान और भौगोलिक क्षेत्रों में विकास, और इस तरीके से दिदरो ने इस शब्द को एक व्यापक अर्थ देने का काम किया। तो इसलिए हमने कहा कि Renaissance के चार प्रमुख स्तंभ हैं, इनमें एक साहित्य, कला, विज्ञान और भौगोलिक खोजें। Renaissance की प्रमुख विशेषताएं क्या हो सकती हैं?
इसकी प्रमुख विशेषता है स्वतंत्र चिंतन का विकास। स्वतंत्र चिंतन के विकास का अर्थ क्या हुआ? यानी जब इंटेलेक्चुअल स्टैग्नेशन समाप्त हो गया, नई शिक्षण संस्थाएं, नए विश्वविद्यालय स्थापित हुए, तो उसके साथ ही स्वतंत्र चिंतन का विकास होने लगा। स्वतंत्र चिंतन का विकास, स्वतंत्र चिंतन का विकास का अर्थ क्या है? पीटर एबला एक फ्रांसीसी विद्वान है जो 1110 से 1140 के बीच पेरिस विश्वविद्यालय में प्रोफेसर रहा। इसने कहा, We must believe a doctrine not because God has said it so. We must believe a doctrine because we have a logic to prove it is so. इसका अर्थ ये हुआ कि हमें किसी सिद्धांत में इसलिए विश्वास नहीं कर लेना चाहिए क्योंकि ईश्वर ने ऐसा कहा। ईश्वर का अर्थ यहाँ चर्च भी हो सकता है। हमें किसी सिद्धांत में इसलिए विश्वास नहीं करना चाहिए क्योंकि ईश्वर ने ऐसा कहा। हमें किसी भी सिद्धांत में इसलिए विश्वास करना चाहिए क्योंकि उसे तर्क के आधार पर प्रूव किया जा सकता है, उसे तर्क के आधार पर सिद्ध किया जा सकता है। यानी मनुष्य तार्किक हो गया, मनुष्य अपनी बुद्धि और विवेक का प्रयोग करने लगा। स्वतंत्र चिंतन का विकास रेनेसां की पहली विशेषता हुई। इसकी दूसरी विशेषता है मानववाद, ह्यूमैनिज्म। मानववाद किसे कहते हैं? रेनेसां की परिभाषा देते समय हमने कहा मानव, मानव का मानव जीवन के प्रति नया सोच, मानव का मानव जीवन के प्रति नया दृष्टिकोण। मानववाद क्या है? मानव की मानव जीवन में रुचि मानववाद है। मानव अपने जीवन में रुचि लेने लगा है, वो परलोक की चिंता छोड़कर इस लोक को स्वर्ग बनाने की कल्पना करने लगा है। मनुष्य अब धार्मिक समस्याओं को सुलझाने के स्थान पर सामाजिक समस्याओं को सुलझाने में जुट गया है। मानववादी विचारधारा में पोप और चर्च के स्थान पर व्यक्ति और समाज महत्वपूर्ण हो जाता है। मानववादी विचारधारा ये रेनेसां की एक प्रमुख विशेषता है। यदि हमसे कोई पूछता है कि रेनेसां की एक सबसे बड़ी विशेषता क्या है, तो हम कहेंगे मानववाद। मानववाद रेनेसां की सबसे बड़ी विशेषता मानी जा सकती है। इसकी तीसरी विशेषता है देशज भाषा का प्रयोग। इसका अर्थ हुआ कि आप स्थानीय भाषा का अधिक से अधिक प्रयोग करने लगे। मिडिल एजेस में, मध्य युग में भाषाओं की दृष्टि से साहित्य में केवल दो ही भाषाओं का प्रयोग होता था, एक ग्रीक और दूसरा लैटिन।
ग्रीक और लैटिन भाषाओं के अतिरिक्त किसी भी भाषा का प्रयोग करना असभ्य माना जाता था। लेकिन अब ग्रीक और लैटिन के स्थान पर स्थानीय भाषाओं का साहित्य में प्रयोग होने लगा। यानी इंग्लैंड में अंग्रेजी भाषा का, फ्रांस में फ्रांसीसी भाषा का, स्पेन में स्पेनिश भाषा का, जर्मनी में जर्मन भाषा का प्रयोग होने लगा। इसका अर्थ ये हुआ कि देशज भाषाओं की गरिमा बढ़ी। ये एक बहुत बड़ा परिवर्तन हमें रेनेसां काल में दिखाई देता है और ये रेनेसां की एक खूबी है। लैटिन भाषा चर्च की एक सार्वभौमिक भाषा हुआ करती थी। Latin was the universal language of the church. लेकिन एक बड़ा परिवर्तन हमें रेनेसां काल में दिखाई देता है। इसकी चौथी विशेषता है विज्ञान के क्षेत्र में विकास। विज्ञान के क्षेत्र में विकास का अर्थ क्या हुआ? मिडिल एजेस में, मध्य युग में जो कुछ भी चर्च ने कहा उसे वैज्ञानिक माना जाता था, लेकिन अब विज्ञान में भी परिवर्तन आया। विज्ञान में परिवर्तन क्या है? विज्ञान अब तीन चीजों पर आधारित है। पहला इन्वेस्टिगेशन यानी निरीक्षण, दूसरा रिसर्च यानी अनुसंधान, और तीसरा टेस्ट यानी जांच। यानी तीन महत्वपूर्ण पहलू होंगे किसी भी सिद्धांत को साइंटिफिक या वैज्ञानिक कहने के लिए। ये एक बहुत बड़ा परिवर्तन और एक बहुत बड़ी विशेषता रेनेसां काल में दिखाई देती है। इसकी पांचवी विशेषता है कला के क्षेत्र में विकास। कला के क्षेत्र में विकास का अर्थ क्या हुआ? मध्य युग की जो कला थी वो काल्पनिक थी। काल्पनिक से अर्थ क्या हुआ? यानी जैसे मान लीजिए किसी एक संत की पेंटिंग बनानी हो तो उस संत की पेंटिंग बनाने में जो मानव शरीर का अनुपात है उसकी तुलना में उसकी जो गर्दन है वो अधिक लंबी बनाई जाती थी और उस संत को ऊपर स्वर्ग की ओर देखते हुए दर्शाया जाता था, जैसे कि उसे नीचे से स्वर्ग दिखाई दे रहा है। यानी मध्य युग की कला काल्पनिक है। रेनेसां काल की कला में एक बहुत बड़ा परिवर्तन दिखाई देता है। रेनेसां काल की कला नेचुरल ब्यूटी पर आधारित है, प्राकृतिक सौंदर्य पर आधारित है और वो यथार्थवादी है। एक बहुत बड़ा परिवर्तन रेनेसां काल में दिखाई दे रहा है। इसकी छठी विशेषता है ज्योग्राफिकल डिस्कवरीज, भौगोलिक खोजें। ज्योग्राफिकल डिस्कवरीज और भौगोलिक खोजें ये रेनेसां की प्रमुख विशेषता है। ये रेनेसां का एक कारण भी है और उसके साथ साथ ये रेनेसां का एक हिस्सा और एक अंग भाग भी है।
इस तरीके से रेनेसां की खूबियां और विशेषताएं उभर कर आती हैं। हमें परीक्षाओं में सवाल अक्सर पूछे जाते हैं रेनेसां की प्रमुख विशेषताएं क्या हैं, तो इन प्रमुख बिंदुओं पर आप विश्लेषण करते हुए उत्तर अपना दे सकते हैं।